कैसे हैं आप सब लोग उमीद करते हैं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और हम लोग भी अच्छे हैं अल्ला का शुक्र है तो सुबह का टाइम हो गया है और अब आन पढ़ रहा है अलिफ लामिम और उसको पढ़ाते हैं उसके अबू सुबह में और हमारी ट्यूटी होती है तीन बज़े के बाद बच्छों को पढ़ाने के लिए और बच्छे बाहर पढ़ रहे हैं दोनों भाईबान तो चाय बना सबस्को को दे दिया हैं उसके बाद मैं आ गई हूं सबजी काटने के लिए तो सबज में बोडो की सबजी आज बना रही हूं की बोडो की सबजी हमारे हां बहुत कम आभाती है बच्छों को पसंद नहीं होती है इसके वज़直़ के लिए दूसरा कुस बनाना पढ़ता है तो बोड़ो की सब्जी बहुत बेकार निकल गई थी उसमें से जो छाट के निकला है उसे हम बनाए है और उसके बाद निकल गई है उसे हम हटा दिये हैं तो चुंचुन कर बनाना पड़ता है इसलिए कुछ देर लग रही है बनाने में और आज बारिस बहुत ज्यादा है बारिस की आवाज बहुत तेज थी राच से बारिस शुरू है और अभी तक खतम नहीं हुई है बारिस तो हम काटने के बाद मिलते हैं फिर दिखाते हैं कितना बरबाद हुआ है सबजी हमारी देखिए सबजी को हम काट लिए और इधर देखिए कितना बोरो खराब निकला है तो चलिए अब हम धो लेते हैं सबजी को देखिए हम सबजी धो लिए हैं और छनी में निकाल दिए हैं और इधर चुला भी जला लिए हैं तो सबजी को हम फ्राइ करेंगे फ्राइ करने के बाद मसाला को बुनेंगे उसके बाद हम इसे उसमें डाल करके तक हम बना लेंगे और बच्चे गीवडा तोड़कर लाए हैं तो अभी हो गया है नास्ता का टाइम तो मैं बना रही हूँ रवा का हलवा नास्ते के लिए तो चलिए अब हम रखते हैं नास्ता अधर बारिश हो रही है तो वहाँ पे कैमरा नहीं ले जा सकती हूँ तो देखिए अभी साम का टाइम हो गया है तो साम के लिए मैं बना रही हूँ नास्ता तो साम के नास्ते में है पकोड़ा बना रही हूँ डाल के जो क्या बोलते हैं खिसारी की डाल होती है उसी को भीगो करके रख दी थी जब अच्छे से फूल गई है तो उसे हम पीस लेते देखिए दाल को हम पीछ लिए हैं अच्छे से और इसमें हम डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च और प्याज जो हम काट करके रखे हैं उसे और अभी डाल रही हूँ लहसन काली मिर्च और जीरा का पेस्ट हम लोग बना करके रख देते हैं उसे ही यूज करते हैं तो देखिए प्याज और हरी मिर्च को डाल दिये हैं और अभी है लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर अब डालूंगी नमक तो अब इसे हम अच्छे से मिला देते हैं देखिए तेल हमारी गड़म हो गई है तब इसमें हम डाल दे रहे हैं पकोड़े के पीसे के तरीके से बना बना करके लेम को हम मेडियम टू हाई फ्लेम पर रखे हैं ज्यादा तेज नहीं रखेंगे नहीं तो पकोड़े हमारी जल जाएगी देखिए बहुत बढ़िया कलर दिख रहा हैं तो इसी तरह के से हम निकाल देंगे सारे पकोड़ों को देखिए नास्ता तयार हो गई है तो आपी रत के बाई रखे बाई रतास और नहीं दो कर तिहों को एंड़े तो रखो दिए अच्छिए लग्यों सुस्क्तर देख जिए लग्सी रिकिजी अंडिंगे ने कुला दिए टो इने कुला देखिए कर दो दूकर आए